आज नवरात्री के सब्तम दिवस हम माता काल रात्री की पूजा करेंगे माता काल रात्री अर्थात माता आधी शक्ति की वो रूप जो काल अर्थात मृत्यों को अपने वश्मे करने में समर्द है इस रूप में माता संसार को स्त्री की इच्छा शक्ती का परिचे देती है और ये दर्शाती है कि स्त्री शक्ती भक्ती एवं तपोबल से अपने परिवार पर आए किसी भी संकट को दूर करने में सक्षम होती है फिर वो संकट मृत्यू ही क्यों ना हो किन्तु माता का काल रात्री स्वरूप अत्यंत भयंकर भी है इनके शरीर का रंग गहन अंधकार के समान काला है शीष के केश बिखरे हुए हैं और इनके कंठ में विद्यु समान चमकीली माला स्थित है माता के तीन नेत्र हैं जो ब्रम्भांड के प्रतीक के समान गोलाकार है प्रतीक नेत्र से विद्यु समान चमकीली प्रकाश किर्णे प्रसफुटित होती है इनकी नासिका से श्वास प्रवा के स्थान पर भयंकर अगनी के समान ज्वालाएं प्रवाहित होती है और इनका वाहन गर्धब है और नीचे वाला हाथ अभय मुद्रा में रहता है और बाई ओर के उपर वाले हाथ में लोग कंटक और नीचे वाले हाथ में खड़क रहता है माता काल रात्री अज्ञानता रूपी बुराई का विनाश करती है और अपने भक्तों को वो शान्ति, स्थिर्ता एवं साहस प्रदान करती है स्वरूप से भयंकर प्रतीत होने वाली माता काल रात्री की पूजा का फल सदैव शुब होता है इसलिए इनका एक नाम शुम्भकारी भी है अब तक माता के नौ रूपों की कथा में आपने जाना कि माता ने शैल पुत्री रूप में महराज हिमावन के यहां जन्न लिया फिर ब्रम्चारणी रूप में कठोर तब कर महा देव को वर रूप में पाकर उनसे विवाह किया फिर चंद्रगंटा रूप में घंटनाच से बुरी शक्तियों का नाश किया केलाश और अपने स्वामी की कुशलता को सुनिश्चित किया माता कुश्मांडा स्वरूप में माता ही संसार की प्रान शक्ति होती है और उनके स्मित हास्य से ब्रह्म्भांड का जन्म होता है स्कंद माता रूप में माता ने कुमार कार्तिके एवं गनेश्ची को संसकार प्रदान किये जिस प्रकार एक नारी अपने ग्रिह में अनुशासन एवं समय का महत्व समय समय पर सबको ग्याद कराती रहती है और अपने क्रिया कलापों से सभी को संचालित करती है उसी प्रकार माता काल रात्री हमें समय का ग्यान देकर समय पर नियंतरन रखने की प्रेड़ना देकर हमें अनुशासित करती है माता के इस स्वरूप का प्रादुर भाव तो इस कल्प में आगे चलकर होगा और तभी संसार को माता की कथा का ज्यान भी होगा आज नवरात्री का अश्टम दिवस है आज हम माता महागौरी रूप की कथा कहेंगे माता महागौरी हम माता के इस रूप की कथा सुनने के लिए अति उत्सुखें राम्हन देवता गौर अर्थात स्वाइन माता का ये अद्भुत और सुन्दर स्वरू स्वाइने माभा से शुशो गते बात उस समय की है जब माता पार्वती गणेशी को उत्पन कर मात्रित्व का सुख प्राप्त कर चुकी थी ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई मा पुत्र मा मैं अपनी पूजा संपन्न कर चुका हूँ किन्तो मुझे बहुत भूख लगी है पुत्र, पैं अभी भूजिन के व्यवस्था करते हैं चाहां और जाकर अपने ब्राता को भी बुलाला तो अभी अभ्यास कर रहा होगा माता तो पून रूप से अपनी ग्रहस्थी की देख रेक में मगन हो गई थी महादेव के साथ अपने पुत्रों के सुख का ध्यान रखने के साथ कैलाश को सुविवस्थित रखने में मगन थी वो महादेव क्या हुआ ब्रह्मदेव किस चिंता ने आपको यहाने पर विवस्थ कर दिया महादेव जगत का ल्यान हे तु अब वो समय आ गया है जब देवी पार्वती को अपने देवी महागौरी रूप में प्रकट हो जाना चाहिए ब्रह्मदेव ये तो आप कोई भली भाती ग्यात है कि देवी आदि शक्ति अपना देव्य सरूप किसी कारण वहशी पर कट करती है जैसे यदि श्रिष्टी पर किसी असुर का आतंग छाया हो या उनकी संताने किसी बड़ी संकट में हो आथी तो बैसा एक कारण आपको ही उत्पन करना होगा महादेव देवी पारवती अपने ग्रहस्ति में एतनी रम गई है कि वो ये भी भूल गई है कि उनका दिव्य स्वरूप क्या है इसलिए किसी प्रकार उनमें उत्तेजन उत्पन नहीं होगी उनमें अपने दिव्य स्वरूप को दारण करने की इच्छा भी जाग्रित नहीं होगी ब्रह्मदेव स्पष्ट कहिए आपकी मुझसे क्या पिक्षा है क्या हुआ माता आप अचानक इतनी विचलित क्यों हो गई ब्रामधन देवता इतनी कठोर तपस्या कर माता ने पती रूप में महादेव का सानिध्य प्राप्त किया और फिर संतान प्राप्ति के मार्ग में भी उन्होंने इतनी बाधाओं का सामना किया और अब जब माता को कुमार कार्थिके और गणेश जी के रूप में संतान सुक्की प्राप्ति हुई और उनका जीवन एक पूर्णता प्राप्त कर चुका था तो उनके द्वारा एक ग्रहनी के दाईतों को निभाने में अनुचित क्या था? माता इसमें तो कुछ भी अनुचित नहीं है वैसे भी एक ग्रहनी का कर्तव्य तो अत्यंत कठिन होता है किन्तु सत्य तो ये भी है कि माता जगत जननी है माता आदी शक्ती है और उनकी दया द्रिष्टी एवं स्नेही की आविशक्ता तो इस संपूर्ण संसार को है समय समय पर दुष्ट शिक्षण एवं शिष्ट रक्षण हे तू माता को अपने दिव्य रूपों में प्रकट होना अनिवार्य होता है स्रिष्टी को माता की आवश्शक्ता थी क्योंकि साधकों को अनेक सिध्या प्राप्त करने में एक मात्र माता ही सक्षम थी और ये साधक इन सिध्यों की शक्ती से ही संसार का कल्यान कर सकते थे माता पार्वती द्वारा माता महागोरी रूपधारन करना स्त्री शक्ति की पूर्ण व्याख्या के लेभियावर्शक था क्योंकि एक स्त्री के जीवन में विवाह का विशेश महत्व होते हुए वे उसका जीवन वहीं समाप्त नहीं हो जाता विवाह के उपरांत में एक स्त्री परिवार की देखरेक के साथ साथ सर्व समाज के उध्धान में अपना योगदान देने में समर्थ होती है उचित कहा ब्राम्हन देवता तो फिर ब्रम्हदेव ने माता को प्रेरित करने हेतु कैसा कारण उध्पन करने का सुझाव दिया उनके अनुसार इसका एक मात्र उपाय था महादेव द्वारा माता का अपमान निंदा, निंदा मैं, मैं उमा की निंदा करूँ हाँ महादेव आप किसी भी प्रकार देवी पार्वती के रूप के निंदा कीजिए प्रम्हदेव, मेरी अर्धामिनी है उमा उसका रूप नहीं उसका त्संपून प्रती रूप दिव्यता का प्रतीक है अति सुन्दर है उनकी शक्ति अनंद है स्वयम प्रकृती है और ये ग्यात होते हुए भी आप मुझे कैसा सुझाब दे रहे हैं मेरे कथन को अनिथा नाले महादे कदाचित हमारे पास कियोग यही एक उपाय है संसार में कल्याण ही तुँ आपको ये करना ही होगा और मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप देवि पारवती की निंदा करने का उपाए अवश्य गूर्ण लेंगे तो क्या महादेव ने माता की निंदा की उन्होंने इस परिस्तिती को कैसे सम्भाला ब्राह्मन देता माता पारवती को सोयम से विलग करने का महादेव की समक्ष यही एक सर्वोत्त मुपाई शेश था जो उन्होंने अपने अनुसार उच्छे ताशे से किया किन्तु अगले ही शन उनके कहे का कुछ ऐसा परिणाम निकलेगा उन्होंने सोचा भी नहीं था